So hello everyone, how are you all, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे, आपकी पढ़ाई अच्छे से चल रही होगी गाइस। तो आज मैं जिस बारे में आप लोगों से बात करने वाला हूं वो हमारा चैप्टर नंबर 8 होने वाला है। बुक हमारी Vistas 12th class का आज मैं लेक्चर आप लोगों के लिए लेकर के आया हूं। चैप्टर का नाम है Memories of Childhood, जो दो पार्ट्स में बटा हुआ है। एक पार्ट में Zitkala-Sa जो है उन्होंने अपने बचपन के एक्सपीरियंस को बताया है और दूसरे पार्ट में Bama जो है वो अपने बचपन के एक्सपीरियंस को बता रहे हैं। तो ये लेक्चर्स या चैप्टर्स है किस बारे में? तो अधिकांशतः आप जब भी किसी को बात करते हुए सुनोगे ना, मेरी बचपन की यादें, तो वो बहुत ही खुश होकर के, बहुत ही प्रसन्न होकर के और ऐसी यादें साझा करेगा आपसे जिसको सुनकर के आपको बहुत हंसी आएगी, बहुत आपको प्रसन्नता होगी। और सामान्यतः आप या मैं, हम लोग साथ में बैठे हैं और बातें कर रहे हैं, अच्छा मेरे बचपन में मैं ऐसा करता था, ऐसा होता था, ऐसे हम लोग जाते थे और ऐसे बदमाशी करते थे, ऐसे उछल कूद करते थे, तो बड़ी एनर्जी से भरी हुई और इस तरह की कहानियाँ होती हैं। लेकिन ये एक सामान्य व्यक्ति का बचपन है जिसमें इस तरह की कहानियाँ होती हैं। कुछ लोग इन कहानियों से या इस तरह के बचपन के वातावरण से अलग तरह का वातावरण जो कि डिप्रेस्ड होता है, निराशाजनक होता है, संकट से भरा होता है या संघर्ष से भरा होता है, कई बार कई लोग अपने बचपन में इस तरह का जीवन भी जीते हैं। तो आज हम जो स्टोरी पढ़ने वाले हैं वो स्टोरी ऐसे ही एक भाव को दर्शाने के लिए आई है जिसमें कि किस तरह से ये दोनों के दोनों राइटर्स जो हैं, दोनों की दोनों राइटर्स जो हैं, ये बचपन में किस तरह के एक पीड़ाजनक या बहुत तकलीफ देने वाले या निराशा को उत्पन्न करने वाले, इस तरह की निराशा को उत्पन्न करने वाले जो स्वयं के अस्तित्व पे ही, एग्जिस्टेंस पे ही क्वेश्चन मार्क लगा देती है, इस तरह का वातावरण कैसे उनके जीवन में आया उनके सामने और कैसे उन्होंने उससे एक कहते हैं ना जंग लड़ी, उस जंग के बारे में ये पूरा का पूरा एक्सट्रैक्ट होने वाला है, ये चैप्टर होने वाला है। तो गाइज let's start, देखते हैं, चलते हैं इनके साथ, इनके बचपन के संघर्ष को भी जीते हैं। So let's start our topic without any delay. तो गाइज यहाँ पर हम देख रहे हैं बिफोर you read, इससे पहले कि आप चैप्टर पढ़ना शुरू करें उसके बारे में थोड़ा सा परिचय, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हम लोग देख रहे हैं। This unit presents autobiographical episodes from the lives of two women from marginalized communities. तो यहां पर इस यूनिट के अंदर, ये यूनिट नंबर 8 है ना, इस यूनिट नंबर 8 के अंदर हम लोग ऑटोबायोग्राफिकल एपिसोड्स देखेंगे, यानी कि आत्मकथा पर आधारित कुछ भाग हम देख रहे हैं, ठीक है। ऑटोबायोग्राफी का मतलब क्या होता है? आत्मकथा, और उससे संबंधित कुछ एपिसोड्स यानी कि कुछ भाग हम लोग देखने वाले हैं लाइफ्स ऑफ टू वुमेन, दो औरतों के जीवन का, फ्रॉम मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज, जो कि बिल्कुल ऐसी कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं जो कम्युनिटी एक दो, दो तरह के हम लोग हिंदी में शब्द बोलते हैं, एक तो अल्पसंख्यक होता है, एक होता है बहुसंख्यक। तो मार्जिनलाइज किसे कहा जाता है? अल्पसंख्यक समुदाय से। किससे? अल्पसंख्यक समुदाय बोलते हैं ना, अल्प-, अल्पसंख्यक समुदाय से बिलोंग करने वाली दो महिलाएं हैं। Who look back on their childhood, जो अपने बचपन की ओर पीछे मुड़कर देखती हैं, and reflect on their relationship with the mainstream culture, और किस तरीके से रिफ्लेक्ट या किस तरीके से उनका प्रतिबिंब दिखाई देता है उन रिश्तों के साथ जो कि मेन स्ट्रीम कल्चर यानी कि मुख्य धारा, या मुख्य धारा किसकी, जो परंपराएं उस समय देश में चल रही होती है उसकी मुख्य धाराओं से कैसे उनका टकराव होता है। The first account is by an American Indian woman. पहला जो अकाउंट या पहला जो किस्सा है, पहली जो कहानी है, कहानी का भाग है, वो एक अमेरिकन इंडियन वुमेन का है जो born in the late nineteen century, late nineteen century में उनका जन्म हुआ है। The second is by a contemporary Tamil Dalit writer, और दूसरा सेकंड जो है वो तत्कालीन यानी उसी समय की एक तमिल राइटर है जो कि दलित कम्युनिटी जो है उससे बिलोंग करती हैं, ठीक है। Gertrude Simmons Bonnin, born in 1876, इनका जन्म जो है 1876 में हुआ है, was an extraordinary talented and educated native American. ये एक बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी यानी असाधारण तरीके से कुशल तथा पढ़े लिखे एजुकेटेड एक नेटिव अमेरिकन है, यानी कि अमेरिका के मूल निवासी है। नेटिव किसे कहा जाता है? कोई किसी स्थान का मूल निवासी होता है तो उसे वहां का नेटिव पर्सन या नेटिव कहा जाता है, ठीक है। Woman who struggled and triumphed in a time when severe prejudice prevailed towards the native American culture and women. तो एक ऐसी महिला जिन्होंने संघर्ष किया और जीत हासिल की उस समय में जब बहुत सारे सेवेर यानी कि बहुत गंभीर प्रिजुडियस प्रिवेल्ड, प्रिजुडियस का मतलब होता है पूर्वाग्रह, क्या है? पूर्वाग्रह। प्रिवेल्ड का मतलब होता है रोकना, towards native American culture and women. तो जब बहुत सारे बहुत गंभीर प्रकार के पूर्वाग्रह जो थे, पूर्वाग्रह का एक सीधी सीधी सोच होती है, किसी चीज को अच्छा बुरा सही गलत जाने बिना ही पहले ही अपनी सोच या पहले ही अपनी विचारधारा बना लेना कि भाई ये तो ऐसा होगा या ये तो ऐसा होगा, ठीक है। तो किसी भी व्यक्ति के बारे में बिना उससे मिले, बिना उससे बात करे, बिना वास्तविकता जाने पहले ही अपने विचारों में उसे गलत मान लेना, खास करके पूर्वाग्रह नेगेटिव है सेंस में, तो गलत मान लेना या उसके बारे में गलत विचारों को अधिग्रहण कर लेना पूर्वाग्रह कहलाता है, जो कि अमेरिकन कल्चर में और औरतों में देखा जाता है। एज अ अमेरिकन औरतों के प्रति देखा जाता है अमेरिकन कल्चर में, नेटिव अमेरिकन कल्चर में। एज अ राइटर, एक लेखिका के तौर पर she adopted the pen name Zitkala-Sa, और इसीलिए उन्होंने अपना पेन नेम, पेन नेम का मतलब होता है लेखक का नाम, लेखक नाम जो है उन्होंने अपना नाम क्या रख लिया था, Zitkala-Sa रख लिया था। उनका असली नाम तो हमने देख लिया कुछ और था, लेकिन वो अपने आप को, जैसे बहुत सारे लोग होते हैं, एक लेखक है जो बहुत प्रसिद्ध है अज्ञात, यानी वो बताना ही नहीं चाहता कि मैं कौन हूं, तो उसने अपना नाम केवल लेखन के लिए, वास्तविक जीवन में तो उस व्यक्ति का कोई नाम होगा, लेकिन केवल लिखने के लिए उसने अपना नाम क्या रख लिया, अज्ञात। ऐसे ही कोई ऐसा एक व्यक्ति है जो अपने आप को बहुत ही हीरो समझता है, बहुत ही हैंडसम समझता है, उसको लगता है कि भाई मेरे जैसा तो और कोई नहीं है, तो वो अपना नाम रख लेता है गंधर्व। <laughs> गंधर्व मतलब सबसे सुंदर, सबसे आकर्षक, तो गंधर्व हो गया उसका नाम। इस तरीके से अपना नाम क्या रख लेते हैं, Zitkala-Sa रख लेते हैं। And in 1900 began publishing articles criticising the Charles Indian school, और उन्होंने नाइन्टीज के अंदर अपने आर्टिकल्स, अपने लेख को पब्लिश करना यानी छापना शुरू कर दिया था। क्रिटिसाइजिंग, जहां पर वो समीक्षा करती थी, जहां पर वो क्या करती थी, समीक्षा करती थी चार्ल्सली इंडियन स्कूल को। हर वर्क्स क्रिटिसाइज्ड डॉगमा, उनके वर्क्स में, उनके काम में डॉगमा को क्रिटिसाइज किया जाता था। And her life as a native American woman was dedicated against the evils of oppression, और उनका जीवन जो था एक मूल अमरीकी निवासी औरत के तौर पर उन्होंने अपने जीवन को डेडिकेट किया था, समर्पित कर दिया था एविल्स ऑफ ऑपरेशन के विरुद्ध। एविल्स ऑफ ऑपरेशन का मतलब होता है कि जो भी कुरीतियां हैं, जो भी कुरीतियां हैं जिसके द्वारा लोगों पर अत्याचार किया जा रहा है, जिन कुरीतियों के माध्यम से लोगों पर अत्याचार हो रहा है, उनके विरुद्ध, उनके अगेंस्ट उन्होंने अपना पूरा जीवन समर्पित कर दिया था कि भाई मेरे जीवन का उद्देश्य ये है कि जो भी बुराइयां हैं, जो भी बुरी चीजें हैं, मैं उनके खिलाफ खड़ी होंगी और उनके खिलाफ आवाज उठाऊंगी। यही उन्होंने अपने जीवन का मूल उद्देश्य, मूल ध्येय या मूल मंत्र बना लिया था। Bama is the pen name of Tamil Dalit woman from a Roman Catholic family. तो एक रोमन कैथोलिक फैमिली की एक महिला है जो कि तमिल दलित परिवार से बिलोंग करती है। उन्होंने अपना पेन नेम रखा वही लेखन का नाम रख लिया Bama. उन्होंने अपना नाम क्या रखा? Bama नाम रख लिया। She has publish three main works, उन्होंने तीन मुख्य कार्य हैं जिनका पब्लिशिंग किया गया, जिन्हें छापा गया। एन ऑटोबायोग्राफी, एक उनका आत्मकथा, कर्रुकु 1992 के अंदर जो एक नॉवेल के तौर पर है, अ नॉवेल संगाटी 1994, फिर उन्होंने एक नॉवेल लिखा, एक ऑटोबायोग्राफी लिखी जिसका नाम था करुक्कु, फिर एक नॉवेल लिखा जिसका नाम था संगाटी 1994, उसके बाद में एक कलेक्शन ऑफ शॉर्ट स्टोरी, लघु कथा का एक संग्रह लिखा था उन्होंने जिसका नाम था किशुम्बुकारन। क्या नाम था उसका? किशुम्बुकारन उसका नाम था। तो ये तीन मुख्य उन्होंने चीजें लिखी थी। नंबर वन अपनी आत्मकथा, नंबर दो एक उपन्यास, नंबर तीन एक लघु कथा या छोटी कथाओं की, छोटी स्टोरीज की एक बुक उन्होंने पब्लिश की थी, एक सीरीज थी, जो कि कब की थी उन्होंने? 1996 में। The following excerpt has been taken from Karukku. तो करुक्कु नाम की उनकी जो आत्मकथा थी उसी से आगे का भाग लिया गया है। करुक्कु मीन्स प्लेमरा लीव्स। तो, तो प्लाइमरा मीन्स लीव्स का क्या मतलब है गाइस? तो यहाँ पे एक पेड़ होता है जिस पेड़ की कुछ ऐसी पत्तियां होती है, जैसे कि ये पेड़ है, अब इसके बाद में इसमें यूं पतली पतली पत्तियां होंगी। कैसी होंगी? ऐसी पतली पतली पत्तियां होती है, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग में तो जुड़ी रहती है और आगे आगे जाकर के फिर अलग अलग हो जाती है और फिर लास्ट में ऐसे तीखी तीखी हो जाती है बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल शार्प हो जाती है। इस तरह की लीव्स होती हैं जिन्हें पाम ट्री कहा जाता है वैसे, है ना, पाम ट्री होता है उसकी पत्तियां, ठीक है, कुछ इस तरीके की होती है, हरे कलर की होती है, थोड़ा तना मोटा होता है, यहां से ऐसा लगता है सारी जुड़ी हुई है, और अगर आप उसे देखोगे ना ध्यान से तो पत्तियां ऐसे zig zag zig zag zig zag side में जुड़ी हुई होती है, एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है ना, तो ऐसे ऐसे पंखा बनता है ना, तो पंखे की उसके तरह लगता है वो देखने में, ठीक है। तो पाम लीव से होता है which with their serrated edges on both sides are like double edged swords, जिनके दोनों तरफ धारदार मतलब, अ, तीखा होता है, उसके किनारे बहुत ज्यादा तीखे होते हैं, जो बिल्कुल दो धारी तलवार, डबल एजेड का मतलब क्या है, जिसके दोनों किनारों पर स्वॉर्ड्स हो, तलवार हो, ऐसा दिखाई देता है। बाय अ फेलिसिटिशियस पन, फेलिसिटिशियस का मतलब क्या होता है कि कोई दो चीजें जो हो जो कि बहुत अच्छी तरीके से एक दूसरे के लिए उपयुक्त तरीके से अर्थ में प्रयोग की जा सकती हो, मतलब दो अलग-अलग चीजें हैं लेकिन दोनों का मीनिंग निकाल रहे हैं तो एक ही जैसा दिख रहा है उनका मीनिंग, उसको हम कहते हैं फेलिसिटिशियस पन। का मतलब तो होता है श्लेष अलंकार, तो श्लेष अलंकार की तरह ये बिल्कुल काम करती है। The word, Tamil word Karukku, जो करक्कू वर्ड है इसके अंदर दो शब्द है। पहला शब्द है कारू, जिसका मतलब होता है एम्ब्रो या सीड, जिसका मतलब ये भी होता है कि ताजगी या नवीनता को दर्शाने वाला। तो करक्कू के अंदर वर्ड है और ये किस तरह का है, एक दो धारी तलवार को दिखाता है, फ्रेशनेस और नवीनता के साथ, न्यूनेस के साथ में, ठीक है गाइस। तो यहां पर हम Zitkala-Sa की स्टोरी सबसे पहले पढ़ने वाले हैं जो कि नेटिव अमेरिकन है, तो इसलिए हमें थोड़ा सा उनके नज़रिए से उनके बचपन को उनके ट्राइब के अकॉर्डिंग देखना होगा, क्योंकि वहीं की अमेरिका की ही एक स्टोरी बताने वाली है कि उस देश में किस तरह की स्थितियां थी उनके साथ जब उनके बचपन का समय चल रहा था। तो देखिए guys, the first day in the land of apples was a bitter cold one, यानी कि पहला दिन जो था उनका ऐसी जमीन पर जहां सेब उगाए जाते हैं वह थोड़ा सा ठंडा था, यानी कि a bit, a bitter cold, a bitter cold का मतलब क्या है, कप कपा देने वाली ठंड वहां पर पड़ रही थी, ऐसा एक दिन था। For the snow still covered the ground and the trees were bare, क्योंकि स्नो जो है बर्फ ने अभी भी ग्राउंड को यानी जमीन को ढक रखा था और जो वहां पर ट्रीज थे वो बिल्कुल बेयर थे, नंगे थे, मतलब उन पर पत्तियां बिल्कुल भी नहीं थी। A large bell rang for breakfast, एक बड़ी सी घंटी बजी और उन्हें पता चला कि ब्रेकफास्ट का समय हो गया है, सुबह के नाश्ते का समय हो गया है। Its loud metallic voice crashing through the belfry overhead and into our sensitive ears, यानी उसकी जो लाउड बहुत जोर से आने वाली मेटेलिक वॉइस का मतलब क्या है कि जब दो मेटल की चीजें, दो धातु से बनी हुई चीजें आपस में ऐसे टकराती हैं तो बहुत जोर से आवाज आती है और उससे कंपन उत्पन्न होता है, जैसे कि मंदिर की घंटी हो गई तो मंदिर की घंटी में बाहर की तरफ मेटल होता है, अंदर की तरफ मेटल की एक बॉल होती है, उसको जैसे ही उस पर जोर से मारा जाता है तो एक झंझनाहट फैल जाती है पूरी। तो उस तरह का कंपन, उस तरह की आवाज जो है क्रैशिंग, उनके टकराने से आवाज आती है थ्रू the belfry, यानी कि जो घंटाघर है वहां से जो ओवरहेड ऊपर की तरफ दिखाई देता है वहां सुनाई दी, इनटू आर सेंसिटिव ईयर्स, और हमारे बहुत ही संवेदनशील कानों में जम करके ऐसी जो आती है ना बिल्कुल एक घनघनाहट वाली आवाज, वैसी आवाज हमें वहां पर सुनाई दी उस घंटी से। The annoying clatter of shoes on bare floors gave us no peace, और चिढ़ पैदा करने वाला, परेशान करने वाला, अशांति पैदा करने वाला जो क्लैटर, खड़खड़ाहट की आवाज आ रही थी शूज की बेयर फ्लोर्स पे, यानी नंगी जमीन पर, अ, जमीन फ्लोर मतलब जो भी हमारे नीचे हमारे है चल रहा है, जिस पे हम लोग चल रहे हैं या जिस पे हम लोग खड़े हैं, वो फ्लोर्स कहलाएगा। गेव अस नो पीस, वो भी हमें कोई शांति नहीं दे रहा था, यानी कि पहले वो आवाज घंटी की, उसके बाद लोगों के पैदल चलने की आवाज जो जूतों से आ रही है। The constant clash of harsh noises, और लगातार जैसे कि ये बहुत ही कठोर आवाजें आपस में टकरा रही थी। कैसी आवाजें? कठोर आवाजें आपस में टकरा रही थी। With an undercurrent of many voices murmuring and unknown tongue, जहां पर अदृश्य तरीके से, मतलब दिखाई नहीं दे रहा था कि कौन बात कर रहा है, लेकिन बहुत सारी आवाजें आ रही थी जो कि बुदबुदा रही थी। ममरिंग का मतलब धीरे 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 ऐसे करके धीरे धीरे आपस में बात कर रहे थे, बुदबुदा रहे थे एक अननोन टंग में, यानी कि एक अनजान भाषा के अंदर।
Made a bedlam within which I was securely tied. तो वो मेड अ बेडलम, उसमें अस्तता व्यस्तता दिखाई दे रही थी, विद इन विच जिसमें कि मैं, यानी कि इन सबके बीच में मैं भी हूं, I was securely tied, जैसे कि मुझे बहुत जोर से वहां पर कस के बांध रखा हो। यानी कि ये जो व्यक्ति है ये बहुत ज्यादा ईयर सेंसिटिव है, इसको आसपास की जो क्रूर आवाजें होती है, जोर से होने वाली आवाजें हैं, वो उसे पसंद नहीं है। कहीं ना कहीं ये चीजें कुछ लोगों को मानसिक अशांति पैदा करती है। अगर विश्वास नहीं हो तो गांव में से कोई ऐसा व्यक्ति जो शहर कभी नहीं आया हो, उसे एक बार शहर ले जाके शहर के मेन चौराहे पे आधे घंटे के लिए खड़ा कर दो, वो पागल होके लोगों को पत्थर मारना शुरू कर देगा, क्योंकि उसका दिमाग खराब हो जाएगा। क्यों खराब हो जाएगा दिमाग? क्योंकि वह जिस गांव के शांत और शुद्ध वातावरण से निकल करके आया है, वो वहां देखेगा इधर से गाड़ी आ रही है, इधर से गाड़ी आ रही है, गाड़ियों के आने की आवाज, गड्ढे में कूदने की आवाज, पौ पौ पी पी हॉर्न की आवाज, तो सारी चीजों से उसको लगेगा भाई मेरा सर फट जाएगा, ये सब क्या है। तो एक ऐसा व्यक्ति जो शांत जीवन या शांत वातावरण पसंद करता है, उसको सामान्यतः शोर शराबा पसंद नहीं आता। तो कहीं ना कहीं इनके नेचर के बारे में हमें ये पता चलता है। And through my spirit tore itself in struggling for its lost freedom, और मेरी जो अंतरात्मा है वो अपने आप में जैसे फट गई थी, क्योंकि मेरी अंतरात्मा जो है अपनी खोई हुई स्वतंत्रता को पुनः प्राप्त करने के लिए संघर्ष कर रही थी। यानी कि उसको लग रहा है कि मेरी आत्मा ही खो गई, मेरी आत्मा के चिथड़े उड़ गए, क्योंकि मैं ऐसी जगह पे आ गई हूं जहां मैं नहीं होना चाहती, मुझे यहां से स्वतंत्रता चाहिए, मुझे इस जगह नहीं रहना, ये जगह मेरे जैसे लोगों के रहने लायक नहीं है। ऑल वॉज यूजलेस, लेकिन ये सारी चीजें अब बिल्कुल बेकार थी। अ पेल फेस फेस वुमेन, एक बिल्कुल ऐसी महिला जिसका चेहरा पीला पड़ा हुआ है, ऊर्जा विहीन है, सफेद सा उसका चेहरा है, विथ वाइट हेयर, जिसके सफेद बाल थे, केम अप आफ्टर अस, वो हमारे पीछे पीछे आ रही थी। We were placed in a line of girls who were marching into the dining room, और हम लोग लड़कियों की एक पंक्ति बना करके खड़े थे जो धीरे धीरे आगे बढ़ रही थी अपने डाइनिंग रूम यानी भोजन कक्ष की ओर। These were Indian girls, ये सारी भारतीय लड़कियां थी। इन स्टिफ शूज, बहुत कस के बांधे हुए जूते, एंड क्लोजली क्लिंगिंग ड्रेसेस, और बहुत अपने शरीर से चिपका करके और बहुत ही सकड़ी पहनी हुई उनकी ड्रेसेस थी, उनके कपड़े थे। The small girls wore sleeved aprons, और जो छोटी लड़कियां थी उन्होंने लंबी स्लीव वाले जो एप्रन्स होते हैं, ऊपर से पहना वाला, पहना जाने वाले कोट की तरह होता है एप्रन, ठीक है, तो एप्रन उन्होंने पहन रखा था। एंड सिंगल्ड हेयर, और एक प्रकार के कटे हुए छोटे बाल, तो सिंगल्ड एक तरह की, अ, हेयर स्टाइल है, तो उस तरह से कटे हुए उनके छोटे बाल थे, छोटे हेयर उनके बना रखे थे। As I walked noiselessly in my soft moccasins, I felt like sinking to the Floor for my blanket had been stripped from my shoulders. तो जैसे कि मैं आगे बढ़ रही थी, नॉइसलेसली का मतलब बिना कोई आवाज किए, मेरे सॉफ्ट मोकासिन्स के अंदर, मोकासिन जो नर्म या फ्लैट जूते होते हैं, मतलब कोमल और अच्छे जूते होते हैं जो मतलब बहुत सॉफ्ट रहते हैं, आरामदायक रहते हैं। I felt like sinking to the floor, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं उस फ्लोर में धंस जाऊंगी। For my blanket had been stripped from my shoulders, क्योंकि मेरा ब्लैंकेट जो था, जो कंबल ओढ़कर मैं आई थी, उसे मेरे कंधों से हटा दिया गया था। माई शोल्डर्स का मतलब मेरे कंधों से उसे उतार दिया गया था, हटा दिया गया था। I looked hard at the Indian girls, मैंने बहुत कठोर दृष्टि से देखा, बहुत ध्यान से देखा इंडियन गर्ल्स की ओर, who seemed not to care that they were even more immodestly dressed than I, कि वो उन्हें इस बात की बिल्कुल भी कोई परवाह नहीं थी, उन्हें इस बात की कोई चिंता नहीं थी कि उन्होंने मुझसे भी ज़्यादा निर्लज्ज तरीके से कपड़े पहन रखे थे, जिस तरीके से मैंने पहन रखे थे, तो मेरे से भी ज़्यादा निर्लज्ज तरीके से उन्होंने कपड़े पहने हुए थे। In their tightly fitting clothes, उनके बहुत टाइटली या बहुत जटिलता से या बहुत नज़दीक से जो शरीर से बहुत ज़्यादा चिपके हुए हों, ऐसे फिटिंग वाले कपड़े उन लोगों ने पहने हुए थे। वाइल we marched इन, जब हम चलकर अंदर गए, the boys entered an opposite door, तब हमने अंदर जाके देखा कि सामने की तरफ जो ऑपोजिट में जो डोर है वहां से लड़के भी एंटर कर रहे थे। I watched for the three young braves who came in our party, मैंने उन लड़कों को देखने की या ढूंढने की कोशिश की, उन तीन बहादुर लड़कों को जो कि हमारी पार्टी में आए थे। आई स्पाइड देम, और मैंने उन्हें ढूंढ लिया, उनका पता लगा लिया, इन the rear ranks, जो कि पिछली पंक्तियों में आ रहे थे, looking as uncomfortable as I felt, और उतने ही असहज, उतने ही अनकंफर्टेबल लग रहे थे जितना कि मैं महसूस कर रही थी। यहां चल क्या रहा है कि आप भाई साहब रहने वाले हो अपने घर के बादशाह, किंग हो आप अपने घर के, आपको अचानक से ऐसी जगह भेज दिया जाए जहां का माहौल, जहां का कल्चर, जहां जीवन जीने का तरीका, सब कुछ बिल्कुल अलग है। और बाकी सब लोग जब एक दूसरे को देखते हैं तो उनको लगता है हाँ ठीक है, सहज है, लेकिन आप जब उन लोगों को देखते हो तो आपको लगता है भाई ये सब क्या है, क्या बकवास है ये सब। तो उस तरह का एक माहौल हो रहा है यहाँ Zitkala-Sa के साथ में कि भाई वो बहुत ही असहज महसूस कर रही थी और वो जो तीन लड़के थे वो भी बहुत ही असहज महसूस कर रहे थे। A small bell was tapped, एक छोटी सी घंटी, आपको पता होगा ना वो, अ, टेबल पर जो घंटे रखते हैं उसके ऊपर एक छोटा सा ऐसे पॉइंट निकला हुआ होता है, उसको ऐसे ऊपर से मारते हैं तो टन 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 वो घंटी बजती है। नॉर्मली किसी ऑफिस में लगी हुई होती है, डॉक्टर्स के चैम्बर में लगी हुई होती है। वैसी एक छोटी सी बेल को थपथपाया गया and each of the pupil drew a chair from under the table, और जितने लोग खड़े थे उन्होंने एक एक चेयर टेबल के नीचे से खींच करके बाहर की ओर खींच ली।
Supposing this act meant they were to be seated, और मैंने ऐसा माना या मुझे ऐसा लगा कि इसका मतलब है घंटी बज गई, मतलब अब बैठ जाओ। I pulled out mine, तो मैंने अपनी चेयर खींची, and at once slipped into it from one side, और धीरे से सरकते हुए एक तरफ से मैं उस कुर्सी पे बैठ गई। But when I turned my head, लेकिन जैसे ही मैंने अपना सर घुमाकर देखा चारों तरफ, I saw that I was the only one seated, तो मैंने देखा केवल मैं ही बैठी हुई हूँ, बाकी सब लोग वहां पर खड़े हैं। And all the rest at our table remained standing, और जितने बाकी के लोग हमारी टेबल के आसपास खड़े थे उन सभी को मैंने देखा वो अभी भी सारे के सारे खड़े थे। तो क्या हुआ, घंटी बजी, घंटी बजते ही सबने अपनी चेयर खींची, चेयर खींची तो इसको क्या लगा Zitkala-Sa को कि भाई ये तो बैठने का इशारा है, तो चलो उसने कुर्सी खींची और तुरंत ऐसे स्लिप होकर के धीरे से टिक गई, उस पर बैठ गई। बैठने के बाद उसने दाएं बाएं देखा, अरे यार अभी तो टेबल के पास सारे ही खड़े हैं, तो एकदम से वापस खड़ी हो गई, केवल वही बैठी थी और बाकी के सारे के सारे लोग जो है खड़े थे, रिमेन्ड स्टैंडिंग यानी खड़े ही रह गए उस टेबल के पास में। Just as I began to rise, जैसे ही मैंने उठने का प्रयास किया, लुकिंग शाइली, शर्माते हुए, शर्मिंदा होते हुए, around to see how chairs were to be used, चारों तरफ ये देखने के लिए कि इन कुर्सियों का इस्तेमाल करना कैसे है। अ सेकेंड बेल वाज साउंडेड, दूसरी घंटी सुनाई दी। All were seated at last, और सभी लोग आखिरकार बैठ गए। And I had to crawl back into my chair again, और मैं फिर से धीरे से रेंगते हुए अपनी चेयर पर बैठ गई। I heard a man's voice at one end of the hall, उस हॉल के अंतिम एक छोर पर या एक छोर पर मैंने एक आदमी की आवाज सुनी। And I looked around to see him, और मैं चारों तरफ उसे देख रही थी कि भाई वह आदमी कहाँ है उसे देखने के लिए। But all the others hung their heads over their plates, लेकिन बाकी सब लोग जो हैं उन्होंने अपनी प्लेट पर अपने सर को ऐसे रखा हुआ था, मतलब प्लेट पे सर नहीं रखा हुआ है, मतलब सर जो है ऐसे अंदर नीचे की तरफ झुका हुआ और केवल प्लेट की तरफ देख रहे हैं, और पीछे से कोई आदमी बोल रहा है, उसकी आवाज आ रही है, वो कुछ इंस्ट्रक्शन दे रहा है, ये लोग सुन रहे हैं, लेकिन ऐसे ऐसे ढूंढ नहीं रहे कहाँ है भाई, कौन बोल रहा है, किधर हो भैया आप दिखाई नहीं, वो नहीं हो रहा, वो केवल यही कर रही है Zitkala-Sa। तो ये Zitkala-Sa जो है ये चारों तरफ देख रही है भाई आदमी कहाँ है, कहाँ से किसकी आवाज़ आ रही है, बाकी सब लोग अपनी प्लेट की तरफ देखते हुए इज्जत से शालीनता से बैठे हुए हैं। तो यही होता है जब नई परंपराओं में आप जाते हैं। आप कभी अगर अभी Zitkala-Sa क्या महसूस कर रही है, अगर महसूस करना हो ना, कभी कैस, कभी किसी ऐसे होटल में खाना खाने जाइए जहां पर कंपलसरी हो कि आपको छुरे से और कांटे से और चम्मच से ही खाना खाना है।
ठीक है, वहाँ जाकर आप महसूस करेंगे कि उन्हें चलाने का तरीका, अपन तो ये डाला चर करके चीर दिया, खा लिया उठा के, उसको चलाने का सही तरीका वो नहीं होता। उसके लिए प्रॉपर टेबल एटिकेट्स होते हैं, उन एटिकेट्स के अकॉर्डिंग उन सारी चीज़ों को यूज़ करना होता है कि कैसे उसे काटना है, कैसे उसे खाना है, हाथ का पोस्चर क्या होना चाहिए। हाँ? छोटे थे आप, जब बच्चे थे तो आपकी मम्मी आपको यहाँ रुमाल अटका के खाना खिलाती थी ना, ये पूरा रुमाल अटका देती थी यहाँ पे कि भाई कपड़े गंदे नहीं होंगे, खाएगा तो गिराएगा। वो लोग अभी भी लटकाते हैं <laughs> इतने बड़े होने के बावजूद भी लटकाते हैं। ऐसा नहीं है कि वो लोग अब कपड़ा नहीं लटकाते। वहाँ जो लोग बैठ के खाना खाते हैं वो अभी भी यहाँ पर या तो यहाँ पर लटकाएंगे या फिर गोदी में बिछा कर रखेंगे। वो लोग अभी भी कपड़े लटकाते हैं क्योंकि अपने जैसे वो टेबल के बिल्कुल सट के नहीं बैठते। आपको और मेरे को मौका मिले ना तो अपन सीधे जाके ये टेबल यहाँ तक है ना अगर टेबल, तो ऐसे आगे आके उसके बिल्कुल चिपक जाएंगे कि बिल्कुल टेबल यहाँ गड्ढे चाहिए थोड़ी सी, तब मजा आएगा <laughs> खाना खाने का। वो ऐसे नहीं बैठते, वो थोड़ा सा डिस्टेंस करके बैठते हैं, तो उनको हमेशा डर, ट्रेवल का <laughs> जो डिस्टेंस है वो बढ़ जाता है खाना खाने में। चलिए, ये तो एक हंसी मजाक की बात है, लेकिन आप महसूस कर पा रहे होंगे कि Zitkala-Sa की यहाँ स्थिति क्या हो रही है कि वो ये सारे कस्टम्स, ये सारी की सारी परंपराएं जो है भोजन करने की, वो इनसे अवेयर नहीं है। उसके लिए पहली बार है इन सब चीज़ों को देखना। As I glanced at the long chair of tables, और जैसे ही मैंने लॉन्ग चेन्स देखी, लंबी लंबी पंक्तियां देखी टेबल्स की बनी हुई, I caught the eyes of a pale face women upon me. तो मैंने देखा कि एक बहुत सफ़ेद से चेहरे वाली जो महिला है उसकी आंखें बिल्कुल मेरे को ही देख रही हैं, यानी उसका पूरा ध्यान, उसकी नज़र मेरे पे है। Immediately I dropped my eyes, और तत्काल मैंने अपनी आंखें नीचे कर ली। Wondering why I was so keenly watched by the strange woman, और मैं अपने मन में ये विचार करने लगी कि ऐसा क्यों था कि इतनी उत्सुकता से देखा जा रहा था मुझे उस अनजान महिला के द्वारा। यानी वो जो बिल्कुल मेरे लिए अनजान महिला थी, बिल्कुल अननोन एक कोई औरत थी, वो इतनी उत्सुकता से मेरी ओर क्यों देख रही थी। The man ceased his utterings, और वह आदमी जिसकी आवाज़ आ रही थी, जो दिखाई नहीं दे रहा था, उसकी जो अटरिंग्स थी, जो भी वो बोल रहा था, वो सब बंद हो गई। And then a third bell was tapped, उसी समय तीसरी घंटी बजी। Everyone picked up his knife, सभी लोगों ने अपना चाकू उठाया, एंड फॉर्क और कांटा उठाया। कांटा कुछ ऐसा होता है, चार होते हैं, ठीक है। नाइफ कुछ ऐसा होता है, इस तरह का होता है, समथिंग लाइक that, है ना, इस तरह का नाइफ होता है। एंड बिगेन ईटिंग, और उन्होंने खाना खाना शुरू कर दिया। आई बिगेन क्राइंग इंस्टेड, और मैंने खाना खाने की जगह रोना शुरू कर दिया। For by this time I was afraid to venture anything more, क्योंकि इस समय तक मैं डर गई थी कि मैं और कुछ करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रही थी। यानी कि अब तक जितना मैंने सहा, लोगों की ये फालतू की आवाज़ें, वहाँ आना, बेल बज गई, बैठना नहीं बैठना, खड़े होना, पीछे से कोई आदमी बोल रहा है दिखाई नहीं दे रहा है, मैं इधर उधर देख रही हूँ कोई नहीं दिख रहा, फिर दूर खड़ा होके कोई औरत हो जो बिल्कुल भयंकर दिख रही हो और वो ऐसे आपको घूर के देखती रहे, और फिर तीसरी बेल बजे और बाकी सब लोग तो चुपचाप खाना खाना शुरू कर दें, अपने गले से कुछ उतरेगा? कुछ नहीं उतरेगा भाई साहब, कहते हैं ना आत्मा सूख जाती है, <laughs> क्या खाऊं, <laughs> वो औरत मुझे खा जाएगी लिख करके ऐसा लगता है। But this eating was formula, बस but this eating by formula was not a hardest trial in the first day. लेकिन ये खाने वाला जो मैटर था ये सबसे मुश्किल परीक्षा नहीं थी मेरे पहले दिन की। लेट इन द मॉर्निंग, यानी सुबह थोड़े समय के पश्चात, my friend Judewin gave me a terrible warning. मेरी दोस्त जिसका नाम था जुडेविन, उसने मुझे एक बहुत ही खतरनाक, डरा देने वाली, भयभीत कर देने वाली चेतावनी दी। Judewin knew a few words of English. तो जुडेविन जो है वो एकाध थोड़े बहुत शब्द जो है अंग्रेजी के जानती थी। And she had overheard the pale face woman talk about cutting our long heavy hairs. और संयोगवश उसने सुन लिया था कि पेल फेस, वो बिल्कुल सफेद चेहरे वाली जो औरत थी, वो बात कर रही थी किस बारे में, cutting our long heavy hair. किस बारे में बात कर रही थी कि ये जो लड़कियां आई है ना, इनके ये लंबे लंबे, घने घने, काले काले, भारी भारी, सुंदर सुंदर ये जो बाल है, इनको क्या करना है, इनको काटना है। सबसे मेजर पॉइंट है पूरी स्टोरी का यही है कि वो बात कर रही थी कि इनके बाल काटने हैं और इनके बाल काट करके एक साइडेड या बॉयज वाली जो टाइप की कटिंग होती है या जिस भी टाइप की कटिंग वहां चलती होगी, उस टाइप की कटिंग इन लोगों की करनी है। Our mothers had taught us that only unskilled warriors who were captured had their hairs singled by the enemy. अब ये सबसे मेन बात है कि यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट क्या है। ठीक है भाई, स्कूल में गए हो, स्कूल की अगर आ, एक परंपरा है या एक कस्टम है कि भाई जो भी वहाँ पढ़ते हैं उन्हें अपने बाल एक ही तरीके से कटाने पड़ते हैं, कि सारे विद्यार्थियों के बाल एक ही स्टाइल में कटे होंगे, कोई स्पाइक बना के आएगा, कोई तेरे नाम बन के आएगा, नहीं चलेगा। तो वो बात समझ में आती है, ठीक है। लेकिन समस्या कहाँ उत्पन्न होती है, हमारी माताओं ने हमें सिखाया था कि केवल अप्रशिक्षित या अकुशल योद्धा जो होते हैं, जिन्हें कि पकड़ लिया जाता है उनके शत्रुओं के द्वारा, हैड देयर हेयर सिंगल्ड, उनके बाल एक तरीके से काट दिए जाते हैं बाय द एनिमी, शत्रुओं के द्वारा। जैसा कि हम नॉर्मली मूवीज वगैरह में देखते हैं, काफ़ी सारी इंग्लिश मूवीज में आता है कि जैसे ही कोई कैदी जेल में जाएगा उनकी गर्दन पकड़ेंगे, नीचे करेंगे उसकी गर्दन और जर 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 जो ट्रिमर होता है वो ट्रिमर से उनके बाल बिल्कुल काट के उनको गंजा कर देते हैं।
तो ये एक अपमान है एक योद्धा के लिए, एक ऐसा योद्धा जो जंग के दौरान, युद्ध के दौरान विरोधियों के द्वारा या शत्रुओं के द्वारा पकड़ लिया गया हो, उन सभी के बाल एक ही तरीके से काट दिए जाते हैं ताकि उन्हें अलग से पहचाना जा सके। ठीक है, तो कारण तो वो था, लेकिन यहाँ पर जैसे ही इन्होंने सुना कि बाल काट देंगे तो उन्हें लगा कि ये तो अपमान की निशानी है। बाल कटवाना किस तरह की निशानी है? एक तरह के अपमान की निशानी है। अमंग आवर पीपल, हमारे लोगों के बीच, short hair was worn by mourners, जो किसी की मृत्यु का शोक मनाने वाले होते हैं उनके द्वारा छोटे बाल रखे जाते हैं। And single hair by cowards, और सिंगल तरह के जो हेयर होते हैं वो कावर्ड्स या कायरों के द्वारा रखा जाते हैं। We discussed our faith some moments, हमने अपने भाग्य के बारे में कुछ मिनट डिस्कस किया, एक दूसरे से बातचीत की। एंड when जुडिविन सेड, और जब जुडिविन ने कहा we have to submit because they are strong, कि हमें समर्पण करना होगा, वो जो कहेंगे हमें मानना पड़ेगा क्योंकि वे बहुत ही ताकतवर हैं। आई रिबेल्ड, ये है मेन बात, मैंने विद्रोह किया। टीनेजर्स की स्थिति यही है, उन्हें हर बात में विद्रोह करना है। <laughs> उनके मूल नेचर में, उनके मूल स्वभाव में ये है कि विद्रोह करना है। घर वालों ने कह दिया कि स्कूल से आने के बाद खाना खाना है, खाना खाने के बाद दो घंटे रेस्ट करना है, दो घंटे रेस्ट रेस्ट करने के बाद या होमवर्क करना है या उसके बाद बाहर खेलने जाना है गर्मियों के मौसम में। तो बस अब यहाँ से सब बन गए क्रांतिकारी। ऐसे कैसे? हम सुबह से पढ़ के आए, आप कैसे बता सकते हो कि हमें घर आने के बाद क्या करना है? स्कूल में वो बताएंगे, घर पे आप बताओगे। हम तो नहीं सोएंगे, हम तो भरी दोपहरी में जून के महीने में खेलने भागेंगे, मई के महीने में भरी दोपहर दो बजे भाग करके खेलेंगे, वहाँ ग्राउंड में जाके क्रिकेट खेलेंगे। तो विद्रोह करना <laughs> जो किशोरावस्था के विद्यार्थी होते हैं उनके स्वभाव में है, विद्रोह तो करना ही है, हर बात का विद्रोह करना है, ठीक है। तो विद्रोह उन्होंने करने का उसने तय किया, जो Zitkala-Sa है कि आई रिबेल्ड, उसने कहा कि मैंने इस बात का विद्रोह किया, विरोध किया। No I will not submit, नहीं मैं समर्पण नहीं करूंगी। I will struggle first, मैं पहले संघर्ष करूंगी। आई आंसर्ड, मैंने जवाब दिया। I watched by chance and when no one noticed I disappeared. मैंने अपना जोखिम उठाया। वॉच्ड बाय चांस का मतलब क्या है? मैंने अपना जोखिम उठाया, अपना मौका तलाशा, मौका तलाश करके जब कोई किस कोई ध्यान नहीं दे रहा था तब मैं गायब हो गई। I crept up to the stairs as quietly as could in my squeaking shoes, यानी कि मैं चुपचाप जो मेरे चर चर की आवाज करने वाले जूते थे उनको जितना शांत रख सकती थी उतना शांत रख के मैं चुपचाप सीढ़ियों से ऊपर चढ़ गई रेंगते हुए। My Moccasins had been exchange for shoes. अब पहले बताया ना कि इसके मोकासिन्स जो थे वो तो बिल्कुल सॉफ्ट बिना आवाज करने वाले जूते थे, उन्हें अब एक्सचेंज कर दिया गया था जूतों से, यानी कि अब उसे जूते जो बाकी सबने पहन रखे थे ना गंदी आवाज करने वाले जूते, वही उसको भी पहना दिए गए थे। Along the hall I passed, hall के बराबर से मैं गुजर रही थी, without knowing whither I was going, कि मैं कहाँ जा रही थी। Turning aside to an open door, उसके बाद में मैं पास के खुले दरवाजे में घुसी। I found a large room with three white beds in it. तो मैं एक बड़े सा कमरा मुझे मिला, या सामने मुझे दिखा कि एक बड़ा सा कमरा है जिसमें तीन सफेद बेड लगे हुए हैं इसमें। द विंडोज वर कवर्ड, उसकी खिड़कियां ढकी हुई थी, विथ डार्क ग्रीन कर्टेन्स, गहरे हरे रंग के पर्दों से, which made the room very dim, जिसकी वजह से उस पूरे कमरे में बहुत कम रोशनी थी, ज्यादा रोशनी नहीं थी, यानी कि थोड़ा सा अंधकार से भरा हुआ वो कमरा था। Thankful that no one was there, और मैं बहुत ही आभारी थी, मेरा मन जो है बहुत ही धन्यवाद से भरा हुआ था। कहते हैं ना, हे भगवान आपका धन्यवाद कि उस कमरे में वहां कोई नहीं था। I directed my step toward the corner farthest from the door, मैंने अपने कदमों को उस कोने की तरफ बढ़ाया जो कोना दरवाजे से सबसे ज्यादा दूरी पर था। On my hands and knees I crawled under the bed, और अपने हाथों और घुटनों के दम पर या बल पर, घुटनों से और हाथों के बल पर मैं रेंगते हुए बेड के अंदर चली गई। And huddled myself in the dark corner, और सिकोड़ करके अपने आप को ऐसे करके लेटा लिया एक बहुत ही अंधकार भरे कोने में। From my hiding place I peered out, अपनी छुपने वाली जगह से मैं बाहर झांक रही थी, शडरिंग कांपती हुई, विथ फियर डर से। Whenever I heard footsteps nearby, जब भी मुझे किसी के पैरों के चलने की आवाज आती पास में तो मैं एकदम से घबरा जाती, और उसी घबराहट के साथ, उसी डर के साथ मैं झांक झांक के भी देखती रहती कोई आ तो नहीं रहा। तो इस तरीके से एक बेड के कोने में घुस करके ऐसे बिल्कुल दुबक करके और मैं देख रही थी और वहीं पर डर के मारे कांप रही थी। Though in the hall loud voices were calling my names, जबकि मुझे सुनाई दे रहा था कि हॉल में बहुत तेज पुकारी जाने वाली आवाजों से मेरा नाम पुकारा जा रहा था। And I knew that even Judewin was searching for me, और मैं ये भी जानती थी कि बल्कि जुडेविन जो है वो भी मुझे ढूंढ रही होगी। I did not open my mouth to answer, तब भी मैंने अपना मुंह नहीं खोला कोई जवाब देने के लिए। Then the steps were quickened and the voices became excited, उसके बाद चलने की स्टेप्स की आवाज, पैरों के चलने की आवाज जो है वो और ज्यादा तेजी से होने लगी। क्विकेंड का मतलब और ज्यादा बढ़ने लगी। एंड वॉइसेस बिकेम एक्साइटेड, और आवाजें उत्तेजना से, डर हो, भय हो या उत्तेजना से बढ़ गई कि अरे कहाँ गई कहाँ गई, अरे ढूंढो ढूंढो ढूंढो, तो एक्साइटमेंट भी उस आवाज में सुनाई देने लगा। The sounds came nearer and nearer, और ये आवाजें मेरे नजदीक से और नजदीक आते गई। Women and girls entered the room, औरतों ने और लड़कियों ने मेरे कमरे में प्रवेश किया। I held my breath, मैंने अपनी सांस को रोका। And watch them open closet, मैंने उन्हें अलमारी खोलते हुए देखा, अलमारी के डोर्स, दरवाजे। And peep behind the large trunks, और बड़े-बड़े ट्रंक्स जो रखे हुए थे, बक्से जो रखे हुए थे, उनके पीछे ढूंढा। Someone threw up the curtains and the room was filled with sudden light. किसी ने जो पर्दे, गहरे हरे रंग के पर्दे थे, उन्हें हटा दिया और अचानक से पूरा कमरा जो है लाइट से भर गया। What caused them to stoop and look under the bed and I do not, I do not know, जिसकी वजह से वे लोग, उन्होंने झुकना शुरू कर दिया और झुक करके क्या करा, बेड या जो भी बिस्तर थे, जो भी डबल बेड सिंगल बेड लगे हुए थे, उनके नीचे झांकना उन्होंने शुरू कर दिया। I do not know, जो मुझे पता नहीं था। I remember being dragged, मुझे बस ये पता है कि मुझे घसीट कर लाया गया आउट, बाहर। थ्रो आई रेसिस्टेड, जबकि मैंने विरोध किया, बाय किकिंग, लात मार के, एंड स्क्रैचिंग वाइल्डली, और उग्रता से, जंगली पने से खरोंचे मारते हुए, किसी को नाखून से खरोंच देते ना वैसे। In spite of my self, मेरा इतना सब कुछ करने के बावजूद भी, I was carried down stairs, मुझे सीढ़ियों से नीचे लाया गया। Tied fast in a chair, और जल्दी से एक कुर्सी में बांध दिया गया। आई क्राइड अलाउड, मैं बहुत जोर से रोई। शेकिंग my head, अपने सर को हिलाती रही। ऑल the while, इन सब के दौरान, until I felt the cold blades on the of the scissors against my neck, उस समय तक जब तक मैंने ठंडी ब्लेड्स को, ये, ये ब्लेड्स होती हैं, है ना, ये ब्लेड्स जो है सीजर्स की, कैंची की, उसे अपनी गर्दन पर महसूस नहीं किया। तब तक सब सर हिलाना, चिल्लाना करना सब चल रहा है कि छोड़ दो, बाल मत काटो। And heard them grow off, gnaw off, और मैंने उन्हें सुना ग्नो ऑफ करते हुए, यानी कि काटते हुए या कुतर देते हुए। Once of my thick braids, मेरे बालों की जो मोटी मोटी चोटियां थी, खट करके उन्हें गर्दन के यहाँ से ऊपर से इधर की तरफ होती है ना लड़कियों की चोटियां, उधर से खट करके उसे काट दिया गया। ठीक है, इस तरीके से उसकी चोटी काट दी, उसके बाल काट दिए। Then I lost my spirit, तब मैंने अपना जोश, अपनी आत्मा, ऐसा लगा कि सब कुछ खो दिया। Since the day I was taken from my mother I had suffered extreme indignities, यानी कि तब से, सिंस the day, उस दिन से, I was taken from my mother, जब मुझे मेरी माँ से ले लिया गया था, I had suffered extreme indignities, मैंने अत्यधिक या असाधारण अपमानों को सहा। People had stared at me, लोग मेरी तरफ घूरते थे। I had been tossed about in air like a wooden puppet, मुझे जैसे कि हवा में उछाल दिया गया एक वुडन पपेट की तरह, जैसे कि कोई कठपुतली हो। वुड यानी लकड़ी का बना हुआ, लकड़ी को हिंदी में क्या कहते हैं? काष्ठ, और काष्ठ शब्द से क्या बना है? कठ।
और डॉल या टॉय जो होता है उसको कहते हैं पुतली। तो कठपुतली का मतलब है कि ऐसे खिलौने जो कि किससे बने हुए हो, जो कि लकड़ी से बने हुए हो। तो ऐसे लकड़ी से बने हुए खिलौनों की भांति मुझे हवा में उछाल दिया गया। And now my long hair was shingled like a coward's, और अब मेरे बड़े लंबे बाल जो हैं उन्हें काट करके छोटा कर दिया गया जैसे किसी कायर के होते हैं। In my anguish I moaned, मेरी उस पीड़ा में मैंने, मैं बहुत ही कराही, मैंने बहुत ही शोक मनाया। मोन का मतलब ऐसे मोर्निंग का मतलब होता है शोक मनाते हुए रोना, ठीक है। तो शोक मनाया फॉर my mother, अपनी माँ के लिए कि मेरी माँ कहाँ है, मुझे वापस अपनी माँ के पास जाना है। But no one came to comfort me, लेकिन कोई नहीं आया मुझे राहत देने के लिए, यानी कोई मेरे पास नहीं आया कि कोई आकर मुझे कंफर्ट दे या कोई मुझे राहत दे। Not a soul reasoned quietly with me, कोई भी आत्मा एक का मतलब क्या है, कोई भी ऐसा इंसान नहीं था जिसने मुझे समझाया हो शांति से, जो मेरे साथ हो। As my own mother used to do, जैसे मेरी माँ किया करती थी। For now I was only one of many little animals driven by a herder. अब मैं बस बहुत सारे जानवरों में से एक छोटा सा जानवर थी जो कि चलाया जा रहा है या जिसे कि बताया जा रहा है क्या करना है क्या नहीं करना है अपने हर्डर यानी चरवाहे के दौरान। तो ऐसा लग रहा था कि मैं अब एक व्यक्ति ही नहीं रही, मैं एक इंसान ही नहीं रही, मैंने अपनी आत्मा को हमेशा के लिए खो दिया है, ऐसा मुझे यहाँ पर महसूस हो रहा था। तो ये Zitkala-Sa की एक कहानी है जहां पर वो अपनी पूर्व परंपराओं से बंधी हुई है, पूर्व परंपराओं से युक्त है। भाई देखो, चाहे बॉयज हो चाहे गर्ल्स हो, आज अगर किसी के भी साथ अगर ऐसी कोई घटना होती है कि इस बारे में ये नहीं है कि लड़के बाल कटाते हैं तो लड़कों के लिए नहीं है, ऐसा नहीं है, लड़के लड़कियां दोनों इससे कनेक्ट कर सकते हैं। मैं अगर जबरदस्ती आपको बिठा करके और आपके सर पे ट्रिमर चला दूं, ये बहुत अपमानजनक स्थिति है। ये बहुत ऐसी स्थिति है जहां पर इंसान जो है वो अपने अस्तित्व पे आपके मतलब उसको ऐसा लगेगा यार मैं जिंदा भी हूं कि मैं केवल एक लाश हूं, कि सामने वाला व्यक्ति मुझे इतना अप्रेस कर सकता है, इतना प्रताड़ित कर सकता है जितना वो करना चाहे, कोई फर्क ही नहीं है सामने वाले को। उसे ऐसा लग रहा है जैसे सामने वाले इंसान का कोई वजूद ही नहीं है, कोई अस्तित्व ही नहीं है, ठीक है। तो गाइज इस तरह का हमारा ये लेक्चर था जिसमें Zitkala-Sa जो है ये बताती हैं कि किस तरीके से उनके बचपन में उन्होंने बालों के काटे जाने की वजह से एक बहुत ही ट्रॉमा जैसी सिचुएशन को अपने लाइफ में फेस किया, ठीक है गाइस। तो मुझे यहां पर स्ट्रगल स्टोरी चाहिए, क्या चाहिए यहाँ पे? स्ट्रगल स्टोरी चाहिए। तो Zitkala-Sa जी जो है हमारी यहाँ पर, उनकी स्ट्रगल स्टोरी क्या है, किस तरीके से उन्होंने बचपन में कैसे स्ट्रगल किया, क्या स्ट्रगल किया, ये बात आप मुझे ओनली 30 टू 50 वर्ड्स में बताएंगे। केवल एक छोटा सा काम है। अगर ये बता दिया ना किसी ने 30 से 50 शब्द में, तो मान के चलो ये चैप्टर तैयार है, इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आए वो स्टूडेंट बहुत आसानी से उसका आंसर दे सकता है। मुझे स्टोरी लाइन वगैरह कुछ नहीं चाहिए, मुझे उनका पर्सनल जो स्ट्रगल है, किस तरीके से अपने आप में क्या महसूस करते हुए उन्होंने क्या स्ट्रगल किया है, और खास करके भावनात्मक स्ट्रगल की बात कर रहा हूं मैं, उनका इमोशनल स्ट्रगल जो था इस स्टोरी के अंदर, वो मुझे 30 टू 50 वर्ड्स के अंदर चाहिए। बहुत आसानी से आप बता सकते हैं। तो गाइज आई होप आपने लेक्चर को एंजॉय भी किया होगा, ठीक से समझ में भी आया होगा। Thank you very much. I will see you soon in my next lecture. Till that take care of yourself. Bye bye. I will see you.